नमस्ते माय ब्यूटीफुल फैमिली आज हम सेल्फ लव प्रैक्टिस डे थ्री में आ गए हैं। आज है डे थ्री और आज ना मैं आपको खुद के लिए सेल्फ लव लेटर लिखना सिखाऊँगी और यही आपका टास्क होगा और कुछ एक एक्साइटेड वाला टास्क दूँगी जो आपको फॉलो भी करना है। ये वाला सेल्फ लव लेटर ना कुछ थोड़ा डिफरेंट होने वाला है क्योंकि यहाँ पर ना हम बहुत ही मैजिक ऐड करने वाले हैं। कल किस किस ने अपना डे सेकंड कंप्लीट कर लिया है, अपनी नेगेटिविटीज़ को लिख कर बर्न कर दिया है, यानी उनको रिलीज़ कर दिया है, मुझे कमेंट में ज़रूर बता कर जाना, ठीक है? इट्स डन, ऐसा मुझे लिख कर जाना कि डे टू इट्स डन. कि देखो जब भी हम किसी से प्यार करते हैं ना, आ, हमारा कोई ख़ास इंसान हो गया, हमारा कोई जीवन साथी हो गया, वो इंसान जिसे हम बहुत प्यार करते हैं, अगर हम उसके साथ कहीं मिलने जाते हैं या हम डेट पर जाते हैं या कहीं पर भी हम उनसे मुलाकात करते हैं, तो ख़ास तौर से गर्ल्स में ये आदत होती है, बॉयज़ में भी होती है, लेटर लिखने की, अपनी फीलिंग्स को उस पेपर पर उतार देने की, जो एक लेटर में, एक लेटर के ज़रिए हम उनको देते हैं ना अपनी फीलिंग्स को, वो अलग ही लेवल की चीज़ होती है, वो कुछ और ही होता है। जो इतने सारे गिफ्ट्स होते हैं ना, चॉकलेट्स, फ्लावर्स और भी गिफ्ट्स, इस सबसे ज़्यादा ऊपर होता है वो लेटर, और ये सच्ची में उनके दिल को छू जाता है जिसको भी आप दे रहे हो। ख़ास तौर से आज भी बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं, मैं भी उनमें से हूँ कि मुझे राइटिंग करना बहुत अच्छा लगता है, पर्सनली अपनी कोई बात को लिख कर एक्सप्रेस करना बहुत अच्छा लगता है। तो यही चीज़ अगर हम अपने साथ करें तो, ये सेल्फ के लिए करें तो, इस खास इंसान को वो पत्र लिखे तो क्या होगा, पता है क्या होगा? जादू होगा, जादू होगा। आप अपने आप को जान पाओगे कि आप क्या हैं। ये सच में इतना मैजिकल है। तो मैं आपको लिखना सिखाती हूँ कि सेल्फ लव लेटर कैसे लिखा जाता है। पहले मैं आपको ये सेल्फ लव लेटर पढ़ के सुनाऊंगी, मेरा ऑलरेडी लिखा हुआ है, मैंने लिखा था, और फिर उसके बाद मैं आपको स्क्रीन पर भी दिखाऊंगी इसी वीडियो के अंदर, आप उसको देख भी सकते हैं, ठीक है। आपको सबसे पहले हेडिंग डालनी है सेल्फ लव लेटर, और ये आप किसी भी कलर के पेन से नोट डाउन कर सकते हैं। ये आपका टास्क है और आपको ये आज ही करना है, सिर्फ वन डे ही करना है, आपको डेली रूटीन में नहीं करना, सिर्फ एक बार करना है। जैसे कल वाला टास्क था ना, एक बार आपको करना था, अपनी नेगेटिविटीज़ को लिखकर रिलीज़ करना था, एग्जैक्टली एक बार ही आपको ये फॉलो करना है, ठीक है, एक बार ही लिखना है। तो किसी भी कलर का पेन आप ले सकते हो, बस ब्लैक कलर का पेन नहीं लेना। ऊपर डालना सेल्फ लव लेटर, कुछ हार्ट्स बना देना, बटरफ्लाइज बना देना, फ्लावर्स बना देना अपने अकॉर्डिंग, एंड देन उसके बाद में लिखना सेल्फ लव लेटर फॉर शिवानी, जैसे कि मैं अपने लिए फ्रॉम शिवानी, जैसे कि मैं अपने लिए लिख रही हूँ, ठीक है? हम किसके लिए लिखना चाहते हैं? उसका नाम हम लिखते हैं ना? तो मैं अपने लिए लिख रही हूँ तो मैं अपना नाम लिखूँगी। तो इस तरीके से आप अपना नाम लिखेंगे, इस मेंशन अपना नाम मेंशन करेंगे। एंड then उसके बाद में आपको लिखना है dear my sweetheart Shivani, ये मेरी चॉइस है, आप कैसे भी लिख सकते हो। ये मैं अपना सेल्फ लव लेटर आपको पढ़ के सुना रही हूँ कि मैंने कैसे लिखा है। तो आप अपने लिए कैसे भी लिख सकते हो डियर my sweet heart आपका जो भी नाम है dear my angel dear my love आप कुछ भी ऐड कर सकते हो, कुछ भी, ये आपकी चॉइस है। सेल्फ लव लेटर में एक्चुअल में क्या चीज़ें लिखी जाती हैं पता है आपको? जो चीज़ें आपको अपने अंदर बहुत अच्छी लगती है, क्या आदत आपको अच्छी लगती है, आप कैसे हो, दिखने में कितने प्यारे हो, क्या है आपके अंदर वो क्वालिटीज़, क्या है आपके अंदर वो टैलेंट, कैसी है आपकी सोल, कैसे आप दिखते हो, कितनी प्यारी है आपकी स्माइल। मतलब ऐसे सोच के लिखना कि भाई आप सेकंड पर्सन के लिए लिख रहे हो, वो सेकंड पर्सन आप खुद ही हो। बस ये सोच के लिखोगे ना, ये डेफिनेटली बहुत मैजिकल लिखा जाएगा। जैसे कि मैंने यहाँ लिखा है, मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ, बहुत वक्त हो गया है तुम्हारे लिए एक लेटर लिख रही हूँ, लव लेटर लिख रही हूँ, लेकिन आज ये प्यारा सा प्रेम पत्र मैं तुम्हारे लिए लिख रही हूँ। अभी तक मुझे वक्त नहीं मिला था, उसके लिए सॉरी। अभी एक लाइन मुझे याद आई है तुम्हारे लिए जो मैं बयां करना चाहती हूँ दो लाइन में। लाखों है मगर तुम सा यहाँ कौन हँसी है, क्या चीज़ हो तुम तुम खुद तुम्हें मालूम नहीं है। ये मैंने खुद लिखी है अपने सेल्फ लव लेटर में अपने लिए। ये कैसे मैंने डेडिकेट किया है कि इस दुनिया में ना बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे, लेकिन सच कहूँ तुम्हारे जैसा कोई नहीं, और खुद तुमको नहीं पता कि तुम कितनी प्रीशियस हो। एग्जैक्टली आपको ऐसे लिखना है, ठीक है। फिर मैंने आगे लिखा है, सच कहूँ तुम मेरी जान हो, जिससे मैं सबसे ज़्यादा प्यार करती हूँ। I love you so much, I love you unconditionally my sweetheart, I love you. ऐसे आपको लिखना है। उसके बाद में मैं लिखती हूँ, तुमको पता है तुम बहुत प्यारी हो, तुम्हारी खूबसूरती कितनी प्यारी है, मेरे पास शब्द नहीं है, तुम मतलब फीलिंग्स है जो बस तुम समझ जाओ। तुम कितनी क्यूट हो, तुम्हारी स्माइल कितनी प्यारी है। लिटरली मेरी स्माइल बहुत अच्छी है, मैं अपने आप से नहीं कह रही हूँ, लेकिन हाँ सच्ची मुझे अपनी स्माइल बहुत अच्छी लगती है। तुम्हारी स्माइल बहुत प्यारी है, तो जब तुम हंसती हो ना, ऐसा लगता है कि पूरा जहान खिलखिलाकर हंस रहा है। ऐसे ऐसे शब्द डाल देना कि जैसे आप अपने पर्सन के लिए लिखते हो ना, भाई तू ही है जो है बस मेरा, तू ही है। तो ऐसे ही आपको अपने लिए लिखना है, बस तू ही है जो मेरा है, बस तू ही है, ठीक है।
जैसे मैंने ये लिखा है कि तुम्हारी हँसी इतनी प्यारी है, जब तुम हंसती हो तो ऐसा लगता है कि जहान खिलखिला रहा है। शायद तुम नहीं जानती हो, जब मैं तुम्हें देखती हूँ ना, तुम्हारी आँखों में डूब जाती हूँ और महसूस होती है मुझे वो तुम्हारी आँखों की चमक। ये बात सच है। जब भी मैं अपने आप को मिरर में देखती हूँ ना और मैं जब अपने आप से आई कांटेक्ट करती हूँ, मुझे लिटरली यही फील होता है। ऐसा लगता है कि यार ये ब्रह्मांड की ना सबसे प्यारी आँखें हैं, सबसे प्यारी। मैं ये नहीं कह रही कि आपको ईगो दिखाना है कि मैं ही हूँ, अरे नहीं बाबा, ये आपको अपना प्यार एक्सप्रेस करना है। प्यार कैसे भी आप कित, किसी भी प्यारे प्यारे शब्दों से आप कर दीजिए बस। जो भी आपको लग रहा है ना कि ये शब्द मेरे लिए, मेरे उस इंसान के लिए जो इस दुनिया में सबसे ज़्यादा ख़ास है, जिसके अंदर मैं रह रही हूँ, ये आत्मा जिस बॉडी के अंदर रह रही है, उससे प्यार जाहिर करना है, उससे, ठीक है। उसके आगे मैं लिखा है, मैं महसूस करती हूँ तुम्हारे प्रेम को, तुम्हारी स्किन बहुत प्यारी है, बहुत खूबसूरत है और सच्ची में तुम बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव हो। तुम्हारे अंदर ना एक डिवाइन एनर्जी है जो मुझे फ़ील होती है। मैं फ़ील कर पाती हूँ तुम्हारे अंदर की वो प्योर ब्यूटी को। You are pure divine soul. इस तरह के शब्द आपको अपने लिए लिखने हैं। आगे मैंने लिखा है कि तुम्हारी आवाज़ बहुत प्यारी है। जब तुम बोलती हो ना, ऐसा लगता है कि पूरा जहान मंत्रमुग्ध हो जा रहा है। तुम्हारे अंदर गज़ब की पॉजिटिव एनर्जी है। तुम जहाँ जाती हो ना, सबको अट्रैक्ट कर लेती हो। तुम इतनी प्यारी हो, तुम बहुत ही खूबसूरत हो, तुम्हारे बाल बहुत खूबसूरत है, तुम्हारा बॉडी अपीयरेंस बहुत खूबसूरत है। सच्ची में तुम इस ब्रह्मांड की सबसे प्यारी वाली एक प्रीशियस क्रिएशन हो इस ब्रह्मांड की। तुम्हारे अंदर की क्वालिटीज़ की मैं बात करूँ तो शायद पूरी लाइफ निकल जाएगी और मैं नहीं बोल पाऊँगी। तुम कितना अच्छा डांस करती हो, तुम्हारी कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा है, तुम हर दिन कुछ ना कुछ लर्न करती रहती हो, सीखती हो और सिखाती भी हो। तुम हमेशा पॉजिटिव और दूसरों को मोटिवेट करती हो। तुम बहुत ज़्यादा प्योर हो सच्ची में। और तुम्हारे अंदर जो टैलेंट है ना, वो ये है कि तुम बहुत अच्छी डांसर हो, तुम मेकअप आर्टिस्ट भी बहुत अच्छी हो, तुम कुकिंग भी बहुत अच्छी करती हो। तुम्हारे अंदर एक आर्ट फॉर्म है जो किसी भी चीज़ को क्रिएटिव कर सकती हो। तुम बहुत अच्छी सिंगर हो, सच में तुम बहुत प्यारी हो। अभी ये मेरा सेल्फ लेटर थोड़ा सा अधूरा है। यहाँ पर मैंने अपने अंदर की उन सारी चीज़ों की बात करी है जो एक्चुअल में मेरे अंदर है, और यही चीज़ें आपको अपने लिए लिखनी है। बिल्कुल एग्जैक्टली आप पूरा सोच लेना, और जब आप ये लिखो ना, शांति से बैठकर लिखना कि आपके पास दस मिनट का वक्त है, अब मुझे अपने लिए सेल्फ लव लेटर लिखना है। मैंने इसमें बहुत सारे कलर्स का यूज़ किया है, like a green, sky blue, red, purple, तो इस तरह से आप भी कलर्स का यूज़ कर सकते हो, ठीक है? तो यहाँ पर एक चीज़ और आती है, जैसे कि आप लोगों को अपनी, अपने अंदर कोई चीज़ चेंज करनी है। जैसे कि कल मैंने आपको क्या बताया, अपने अंदर की सारी नेगेटिविटीज़ को रिलीज़ कर लीजिए, लेकिन जब वो रिलीज़ हो गई तो इसकी जगह भी तो हम पॉजिटिविटीज़ को लेकर आएंगे ना। तो जो आप अपने अंदर चाहते हो, जैसे बहुत सारे लोग चाहते हैं कि उनकी स्किन बहुत अच्छी हो जाए, अगर पिंपल्स है, स्कार्स हैं, तो आप ये लिख सकते हो सेल्फ लव लेटर में लास्ट में, तुम्हारी स्किन बहुत खूबसूरत है, तुम बहुत ज़्यादा फ्लॉलेस हो, जो भी प्रॉब्लम है, अंडर आई एरिया डार्क है, तुम ये कर सकते हो कि तुम्हारा अंडर आई एरिया बहुत ज़्यादा लाइट है, तुम बहुत ही खूबसूरत हो, तुम्हारी लिप्स बहुत खूबसूरत हैं। अगर तुम चाहती हो, अगर आप चाहते हो अपनी ज़िंदगी में सक्सेस पाना, तुम ये भी लिख सकते हो तुम बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल पर्सन हो, तुम्हें हर दिन सफलता ही मिलती रहती है, तुम कितनी ज़्यादा प्रीशियस हो। अगर आप चाहते हो अपना कोई स्किल डेवलप करना, तो वो स्किल को भी यहाँ लिख सकते हो अपने सेल्फ लव लेटर में। तो ये सारी चीज़ें जो आपको चाहिए ऐसी हो जाए अपने अंदर, मैं आपके ही अंदर की बात कर रही हूँ, मैं आपके मैनिफेस्टेशंस की बात नहीं कर रही हूँ, ध्यान से सुनना ये बात। आपको अपने अंदर की ही चीज़ें सेल्फ लव लेटर के लास्ट में ये चीज़ें लिखनी है। एक है, दो है, तीन है, चार है, पाँच है, जितनी मर्जी है आप उनको पॉजिटिव वे में अफर्मेशंस के ज़रिए लिख देना कि सच में तुम बहुत प्यारी हो, ऐसे कि जैसे ऑलरेडी ये चीज़ आपकी लाइफ में है। तो ये आपका सेल्फ लव लेटर कंप्लीट हो जाएगा और लास्ट में आपको दिल से तीन बार thank you, thank you, thank you ज़रूर कहना है और कहना है I love you, I love you, I love you Shivani, I love you, जो भी आपका नाम है, I love you, I love you, I love you. ये चीज़ें लिखने के बाद में नीचे अपनी सिग्नेचर ज़रूर कर देना, साइन ज़रूर कर देना। ये बहुत मैजिकल है सेल्फ लव लेटर। और जैसे ही आप ये लिखो ना, लिखने के बाद में डेली आपको 21 डेज तक आपको ये सेल्फ लव लेटर पूरे दिन में एक बार निकाल कर पढ़ना है। जैसे मैंने वो आपको संकल्प लिखवाया है ना, मैं तो भूल ही गई यार, वो संकल्प भी तो आपको रिपीट करवाना है। वो संकल्प रिपीट कीजिए मेरे साथ। 21 दिनों तक मुझे जो भी सिखाया जाएगा मैं पूरी शिद्दत के साथ उसको सीखूंगी और मुझे पूरा विश्वास है ये 21 दिनों में मेरी ज़िंदगी ज़रूर बदलेगी। मेरा ये संकल्प है। तो ये संकल्प आपको डेली पढ़ना है और सेल्फ लव लेटर आपको डेली 21 डेज तक पढ़ना है। इसी के साथ आपको एक टास्क मिल रहा है, आपको मैं एक सेल्फ लव का सॉन्ग दे रही हूँ। आप यहाँ पर लास्ट में अभी सुनना, मैं आपको बताऊँगी वो कौन सा सॉन्ग है। आपको ये सॉन्ग सेल्फ लव लेटर के साथ ही, जैसे कि आपने ये सॉन्ग चला दिया एंड then उसके बाद में आप सेल्फ लव लेटर पढ़ना चालू करेंगे और डूब जाएंगे पूरा उसमें, ठीक है। अगर ऐसा नहीं हो पॉसिबल है इस सॉन्ग के साथ आप डांस कर सकते हो, झूम सकते हो, या आपकी चॉइस है, लेकिन आपको पूरे ट्वेंटी वन डेज़ तक ये सॉन्ग सुनना है भाई, सुनना है। ठीक है? ये सॉन्ग आपको एनी हाउ सुनना है। मैं आगे भी आपको बहुत सारे सॉन्ग बताऊंगी जो आपको अलग अलग एक्टिविटीज़ में काम देंगे। क्यों मैं आपको सॉन्ग दे रही हूँ? क्योंकि सॉन्ग में वो पावर है आपकी वाइब्रेशन को चेंज करने की। तो चलो सुनते हैं वो सॉन्ग कौन सा है। कोई हीरो यहाँ, कोई ज़ीरो यहाँ, कोई स्टार है, कोई चाला है, कोई हीरो यहाँ, कोई ज़ीरो यहाँ, कोई स्टार है, कोई मैं कौन हूँ तुमसे मैं क्या कहूँ, है सच तो ये दोस्तों। I am the best, I am the best, I am the best. बोलिए मेरे साथ, I am the best, I am the best, I am the best. इस सॉन्ग में मेल एंड फीमेल दोनों के लिए है। अगर आप मेल हैं तो मेल ये वाला सुन सकते हैं और आप फीमेल हैं तो इसमें फीमेल भी है सॉन्ग। दोस्तों अगर मैं नंबर एक हूँ, ये सच में बहुत मैजिकल है। पता है आप लोगों को, आ, मेरी एक, आ, एक मेरा एक्सपीरियंस है कि हम ना सॉन्ग के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्ट फील कर पाते हैं। जब भी हम सॉन्ग सुनते हैं ना, हम तुरंत ही अपनी वाइब्रेशन को चेंज कर सकते हैं। इसीलिए मैं आपको ये बीच-बीच में एक बूस्टिंग का काम देने वाले सॉन्ग मैं आपको डेडिकेट करूँगी, आपको दूंगी और वो आपको इस टास्क में फॉलो करने हैं। तो भाई आज का जो टास्क है वो ये है कि सेल्फ लव लेटर लिखना है और 21 डेज़ तक रीड करना है। आज आपको ये सॉन्ग सुनना है, चाहो तो ये 21 डेज़ तक सुन सकते हो या फिर आप आज ही सुन सकते हो, ठीक है, ये आपकी चॉइस है। एंड सबसे इम्पॉर्टेंट बात, no scrolling reels, no videos, no breakup videos, no emotional videos, no insta scrolling. कल मेरे पास एक कमेंट आया था कि मेरा ये वर्क है, तो अगर आपका ये काम है तो आप कर सकते हो, अदरवाइज़ बिना वजह आप इंस्टा, व्हाट्सअप, यूट्यूब पर नहीं जाओगे, ठीक है, ये आपका काम। दूसरी चीज़, आज आपको एक टास्क और मिल रहा है कि कंप्लेनिंग नहीं करनी है। कैसी कंप्लेनिंग? यार मेरे पास तो कुछ है ही नहीं है, यार मैं मेरे साथ तो कुछ अच्छा ही नहीं हो रहा, यार मैं क्या करूँ, मेरी लाइफ में तो कुछ अच्छा ही नहीं है। नो कंप्लेनिंग, कंप्लेन नहीं करना है भाई 21 डेज़ तक ये व्रत ले लेना। जैसे कल व्रत लिया है ना, नो स्क्रोलिंग सोशल मीडियाज़, ऐसे ही नो कंप्लेनिंग एनी टॉपिक, ठीक। तो अब तक की वीडियो पर बने रहने के लिए, मुझे सुनने के लिए आप सभी का दिल से बहुत सारा धन्यवाद। एंड यू आर बेस्ट. खुद से कहिए I am best, I am best, I am best.